प्रिय विद्यार्थियों, आज हम देखेंगे कि अंशों में अल्प अभिदान की स्थिति क्या होती है। अल्प अभिदान, इसको हम इंग्लिश में अंडर सब्सक्रिप्शन ऑफ शेयर के नाम से जानते हैं। सबसे पहले इसकी हम थियरी देखते हैं कि जब कंपनी द्वारा निर्गमित अंशों की तुलना में कम अंशों के लिए आवेदन पत्र प्राप्त होते हैं तो इसे अंशों का अल्प अभिदान कहते हैं। अर्थात जब निर्गमित अंशों की संख्या से कम अंशों के लिए आवेदन पत्र प्राप्त हो तो यह स्थिति अल्प अभिदान की स्थिति कहलाती है। अल्प अभिदान की स्थिति में कंपनी की पुस्तकों में लेखांकन प्रक्रिया केवल याचित अंशों की संख्या के आधार पर की जाती है। इसे हम उदाहरण के रूप में देखते हैं। सपोज दैट कि किसी कंपनी ने पब्लिक में पाँच हज़ार शेयर इशू किया और जब पाँच हज़ार शेयर इशू करती है तो यहाँ पे तीन स्थितियाँ हो सकती हैं। एक स्थिति तो यह है कि कंपनी के पास पाँच हज़ार अंशों के लिए आवेदन आ जाए। दूसरी स्थिति होती है कि पाँच हज़ार से कम अंशों के लिए आवेदन आए, हम मान लेते हैं इसको पैंतालीस सौ अंशों के लिए आवेदन आया। तीसरी स्थिति होती है कि पाँच हज़ार से अधिक अंशों के लिए आवेदन आए, हम यहाँ पे मान लेते हैं कि पचपन सौ अंशों के लिए आवेदन आया है। तो यहाँ पे जो स्थिति है वो अगर पाँच हज़ार अंशों के निर्गमन पर पाँच हज़ार के लिए ही आवेदन आ जाता है तो ये हमारी बिल्कुल सामान्य सी स्थिति है। लेकिन ये सेकंड सिचुएशन जहाँ पे निर्गमित किए गए अंशों की अपेक्षा कम अंशों के लिए हमारे पास आवेदन आ रहा है, इसे ही बोला जाता है अंडर सब्सक्रिप्शन। इसकी हिंदी होती है अल्प अभिदान। अल्प अभिदान। यहाँ पर यह देखने की आवश्यकता होती है कि कंपनी ने यद्यपि निर्गमित तो किया है पाँच हज़ार अंश, लेकिन इन पाँच हज़ार अंशों के लिए जनता के द्वारा जो आवेदन किया जा रहा है उन सारे आवेदनों का जब हम टोटल करते हैं तो वहाँ पर हमें यह मिलता है कि हमारे पास केवल पैंतालीस सौ अंशों के लिए ही आवेदन आ सका है। अब यहाँ पे कंपनी को देखने की आवश्यकता ये होती है कि यह जो अंडर सब्सक्रिप्शन की स्थिति है यह कंपनी के निर्गमित किए गए अंशों का कितना प्रतिशत है। तो यहाँ पे मिनिमम सब्सक्रिप्शन की बात कही गई है। तो मिनिमम सब्सक्रिप्शन के बारे में यह कहा गया है कि कंपनी के लिए मिनिमम सब्सक्रिप्शन 90 परसेंट होना मस्ट है। अगर कंपनी द्वारा निर्गमित किए गए अंशों के 90 प्रतिशत से कम के लिए सब्सक्रिप्शन आ रहा है, आवेदन आ रहा है, तो ऐसी स्थिति में कंपनी आगे के प्रोसेस को हैंडल नहीं कर सकती। कंपनी को वहीं पे अपने आप को सरेंडर करना पड़ेगा और जितना भी अमाउंट है अंशधारियों का, उसे पीछे बताए गए समय या अवधि में उसे आपको वापस कर देना होगा या कंपनी को वापस कर देना होगा। अगर ऐसा नहीं करती है तो कंपनी को एक निश्चित ब्याज की दर से उसे वापस करना पड़ता है। तो यहाँ पर यह देखने की आवश्यकता है कि कंपनी ने सपोज that पाँच हज़ार अंशों को निर्गमित किया था तो इसका 90 परसेंट यहाँ पे हमने देखा तो 4500 अंशों के लिए हमारे पास सब्सक्रिप्शन आ गई और चूँकि 5000 से कम के लिए हमारे पास सब्सक्रिप्शन आई है, इसलिए इसे हम अंडर सब्सक्रिप्शन या अल्प अभिदान कहते हैं। यहाँ पर अब जो हमने देखा है कि कैलकुलेशन सॉल्व करते समय हम सब सबसे पहले लिखते हैं कि हमारी ये एथोराइज्ड कैपिटल है। यहाँ पे हम कंपनी की टोटल कैपिटल को शो कराते हैं। सपोज that company के पास दस हज़ार अंश रहे होंगे, एक अंश दस रुपये का है तो कंपनी के पास टोटल एक लाख रुपए की एथोराइज्ड कैपिटल होती है। लेकिन कंपनी ने इसमें से इशू किया, इशूड कैपिटल, इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी गई। कंपनी ने पाँच हज़ार अंशों को ही केवल इशू किया है, तो पाँच हज़ार अंशों पर दस रुपये के हिसाब से अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो देखते हैं कंपनी पचास हज़ार रुपया पाने के लिए अपने अंशों को इशू कर रही है। अब यहाँ पे इस पचास हज़ार की पूंजी को प्राप्त करने के लिए कंपनी ने जो प्रयास किया, इसके लिए जब पब्लिक के पास ये प्रविवरण पहुंचा, प्रॉस्पेक्टस पहुंचा, तो पब्लिक ने देख इसे देखकर जो आवेदन भेजा, लोग चूंकि यह ऐच्छिक होता है तो लोग अपनी इच्छा अनुसार आवेदन करते हैं, तो ऐसी स्थिति में सब्सक्रिप्शन हमारे पास जो आ रही है, अभी हमने एग्जांपल में देखा कि हमारी जो सब्सक्राइब्ड कैपिटल बन रही है वो बन रही है केवल पैंतालीस सौ अंशों की। तो पैंतालीस सौ अंशों पे दस रुपये के हिसाब से कंपनी को पैंतालीस हज़ार रुपये मिलने की स्थिति बन रही है। अब यहाँ पे यह देखने की आवश्यकता है कि आगे इसका कैलकुलेशन करने के लिए हमारे पास कॉल्स होती हैं, एप्लीकेशन होती है, अलॉटमेंट होती है, फर्स्ट कॉल होती है, सेकंड कॉल होती है, थर्ड एंड फाइनल कॉल होती है। इतनी कॉल्स हो सकती हैं। इन सारी सिचुएशंस में मान लीजिए इस दस रुपये को पाँच कॉल में बराबर बराबर बांट दिया गया है, तो इस तरह से दो पंचे दस रुपये हो रहे हैं। अब यहाँ पे देखते हैं कि जितने भी आगे के प्रोसेस किए जाएंगे, चूँकि आवेदन दो रुपये के हिसाब से मांगा गया है, तो इन पैंतालीस सौ अंशों पे हम आवेदन की राशि को पता करने के लिए करेंगे पैंतालीस सौ at the rate of two. ऐसे ही जब अलॉटमेंट का काम करना होगा तो यहाँ भी हम करेंगे पैंतालीस सौ at the rate of two. अब यहाँ पे हमें ध्यान देने की आवश्यकता है कि यद्यप कंपनी ने इशू तो किया है पाँच हज़ार अंश, लेकिन कैलकुलेशन के टाइम पे हमें इस पाँच हज़ार से मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है, इस पाँच हज़ार से हमें गणना नहीं करनी है, बल्कि हमें गणना किससे करनी है, जो हमारे पास सब्सक्राइब्ड कैपिटल है। मिनिमम सब्सक्रिप्शन की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि मिनिमम सब्सक्रिप्शन में जितने अंशों के लिए सब्सक्रिप्शन आई है, कैलकुलेशन का काम हम उसी नंबर ऑफ Share से करते हैं। तो यहाँ पे पैंतालीस सौ से मल्टीप्लाई करेंगे एप्लीकेशन के अमाउंट को पता करने के लिए, पैंतालीस से ही हम अलॉटमेंट के अमाउंट को पता करने के लिए मल्टीप्लाई करेंगे। ऐसे ही फर्स्ट कॉल के लिए भी पैंतालीस सौ से मल्टीप्लाई करते हैं, At the rate of two. ऐसे ही सेकेंड कॉल के लिए भी करते हैं पैंतालीस सौ at the rate of two, और ऐसे ही थर्ड एंड फाइनल कॉल के लिए भी हम करते हैं पैंतालीस सौ at the rate of two. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब हमारा अंडर सब्सक्रिप्शन की स्थिति होती है तो ऐसी स्थिति में हम कैलकुलेशन करने के लिए जो नंबर ऑफ यूनिट्स को मल्टीप्लाई करने के लिए यूज करते हैं वो करते हैं कि जो हमारा अंडर सब्सक्रिप्शन की यूनिट होती है हम उसी से ही मल्टीप्लाई करते हैं अपने आगे की कॉल्स में। तो विद्यार्थियों, उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और इसके बाद हम आपको आगे लेके चलेंगे और वहाँ पे हम आपको बताएंगे इसके बाद का स्टेप, और वो है आपका ओवर सब्सक्रिप्शन। ओवर सब्सक्रिप्शन यहाँ पे क्या स्थितियाँ बनती हैं इनके बारे में चर्चा हम अगली वीडियो में करते हैं। धन्यवाद।